हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghum hai kisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि ये एपिसोड फुल ऑन ड्रामा से भरा होने वाला है और यहाँ पर घर के हॉल में यानी कि चव्हाण निवास के हॉल में बड़े-बड़े कदम उठाए जाने हैं एंड बड़े-बड़े लोग सई के अगेंस्ट होने वाले हैं। तो कुछ ऐसे लोग जिनके बारे में कोई कभी कुछ सोच भी नहीं सकता, वो सई के लिए स्टैंड लेने वाले हैं एंड काफ़ी कुछ आने वाले एपिसोड में होने वाला है। सब कुछ डिटेल में जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो आने वाले एपिसोड की अगर स्टोरी आपको जाननी है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। एंड दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़े अपडेट आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। जैसा कि दोस्तों आपने पिछले एपिसोड में देखा है कि विराट यहां पर अपने आप को जहां पर होनहार पुलिस वाला बताता है, दूसरी तरफ खुद ही जो है बड़े-बड़े कानूनों को तोड़ देता है। जहां पर जिस के बिहाफ पर विराट ने राजीव के ऊपर आरोप लगाए हैं, उस खुद शख्स को नहीं पता है कि जिसके खिलाफ उसके नाम से आरोप लगे हैं वो फिलहाल शख्स जेल के अंदर है। यहाँ पर विराट कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली खुद ही एक क्राइम कर रहा है एंड उसी को जानबूझकर उनके ऊपर थोपने की कोशिश कर रहा है कि ये शिवानी बुआ के बिहाफ पर उसने इल्जाम लगाए हैं। यहाँ पर शिवानी पूरी तरीके से आकर अपना आपा खो देती है, जेल में ही राजीव को मारने लगती है एंड राजीव हंसकर सारे जख्म जो है वो सह लेता है। यहाँ पर दोस्तों हम सभी को पता है कि जेल के अंदर जाकर किसी को मार पाना, किसी के ऊपर हाथ उठाना अपने आप में एक बहुत बड़ा जुर्म है और पूरी तरीके से पुलिस फोर्स जो है यहाँ पर शिवानी को उन्हें रोकते हुए नजर आनी चाहिए थी, पर विराट के होते हुए भी ऐसा सब कुछ हुआ तो वाकई में काफ़ी ज़्यादा अजीब लगा सीरियल में देख कर कि एक आईपीएस ऑफिसर जो है अपने पुलिस स्टेशन में ही कानून को तोड़ रहा है, जो हमेशा से कानून की दुहाई देता हुआ नजर आता है कि वो अपने पुलिस डिपार्टमेंट के लिए, अपने फर्ज के लिए कुछ भी कर सकता है। और यहाँ पर दोस्तों आने वाले एपिसोड में स्टोरी आगे बढ़ने वाली है एंड ये जो पुलिस स्टेशन में इतना बड़ा ड्रामा हुआ है, इसे तो अभी छोटा सा ड्रामा आपको लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पर चव्हाण निवास के लोग जो हैं पूरी तरीके से अपने हथियार लेकर खड़े हैं चव्हाण निवास के हॉल के अंदर ही कि कब सई और शिवानी घर पर पहुंचे एंड सब लोग जो है मिलकर उसके ऊपर बोरिया बिस्तर लेकर चढ़ जाए। यहाँ पर विराट भी उनके साथ घर पर रिटर्न होने वाला है और विराट तो पहले से ही सई से बहुत ज़्यादा नाराज है, लेकिन यहाँ पर विराट के ओपिनियंस जो है भी बदलते हुए नजर आने वाले हैं, क्योंकि शिवानी का प्यार जो है वो आने वाले एपिसोड में विराट जो है देख लेने वाला है कि राजीव के प्रति कितना ज़्यादा है, क्योंकि आज भी वो राजीव को भुला नहीं पाई है एंड उसे छुड़ाने की बात वो करने वाली है। यहाँ पर राजीव जो है काफ़ी ज़्यादा खुश एंड काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट है इस चीज़ को लेकर कि शिवानी उसे जरूर बचा लेगी एंड आज भी उसका साथ वो देना चाहेगी और ऐसा ही होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों चव्हाण निवास में एंट्री होने वाली है सई की और फिर से यहाँ पर घर के लोग जो हैं उसको काफ़ी ज़्यादा सुनाने लगेंगे एंड सबसे आगे जो इन चीज़ों में निकल कर सामने आएगी वो है दी वन एंड ओनली पत्रलेखा। जी हाँ दोस्तों, पत्रलेखा को सिर्फ मौका चाहिए सई को नीचा दिखाने का एंड उस मौके को ढूंढने का जब वो सई को घर से बाहर निकाल सके। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जहाँ पर सई पत्रलेखा को लग रहा है कि इस वक्त विराट भी उसके अगेंस्ट है, तो सई के साथ में कोई भी खड़ा नहीं होने वाला है, किसी की हिम्मत नहीं है कि वो सई के पक्ष में बोले। लेकिन यहाँ पर एक ऐसा शख्स बढ़कर आगे आने वाला है जिसका स्टैंड लेते ही बाकी सारे घर वाले जो है दो कदम अपने आप पीछे घिसका लेने वाले हैं। अब दोस्तों ना तो ये भवानी काकू है, ना निनाद है, ना उमी है, ना विराट है, ना कोई और है, बल्कि ये होने वाला है सम्राट। जी हाँ दोस्तों, सम्राट जो है वो पूरी तरीके से सई के लिए स्टैंड लेते हुए आपको यहाँ पर नजर आएगा एंड सई का सपोर्ट करते हुए नजर आएगा। अब दोस्तों लगे हाथ मोहित को भी मौका मिल ही जाता है दो शब्द बोलने का, तो वो भी अपने सई बहिनी के पक्ष में कुछ ना कुछ बोलने की कोशिश जरूर करेगा। यहाँ पर शिवानी जो है वो सई से नाराज भी है, लेकिन सई का काफी थैंकफुल भी करती है, क्योंकि यहाँ पर सई की वजह से राजीव से फिर से मुलाकात उसकी हो पाई एंड जो इल्जाम उसकी तरफ से राजीव पर लगाए गए थे जिसके बारे में उसे पता तक नहीं था, उसके बारे में भी सई की वजह से ही उनको पता चला। यानी कि फिलहाल शिवानी का जो रोल है वो सई को लेकर एवरेज चलने वाला है, ना वो गुस्सा है, ना वो नाराज है और ना ही वो ज्यादा खुश है सई के साथ। यहाँ पर पत्रलेखा घर वालों के सामने सई को काफी कुछ खरी खोटी सुनाते हुए नजर आएगी। वक्त यहाँ तक आ जाएगा कि सई को घर से निकालने तक की बात पर यह नौबत पहुंच सकती है। लेकिन आप सभी को पता है कि चव्हाण निवास में जब से सई का रिटर्न फिर से हुआ है, सई यहाँ पर जो है एक अलग अवतार के साथ लौटी है और यहाँ पर सई किसी की भी नहीं सुनना चाहती है एंड सई पूरी तरीके से कानून का, अपने हक का इस्तेमाल करते हुए चव्हाण निवास के लोगों को हमेशा पछाड़ ही देती है। यहाँ पर विराट जो है वो ज्यादा कुछ इसमें इंटरफेयर नहीं करने वाला है, क्योंकि यहाँ पर विराट कहता तो फिरता है सीरियल के अंदर कि वो अभी भी घर वालों से नाराज है, लेकिन जब सई की बुराई करने का वक्त आता है तो उसे पत्रलेखा भी बहुत अच्छी दोस्त लगने लग जाती है एंड वो सई के सारे किस्से कहानी जो है वो पत्रलेखा तक को सुना देता है। तो क्या पत्रलेखा चव्हाण निवास के लोगों में नहीं आती या फिर पत्रलेखा विराट के लिए कुछ खास है? यहाँ पर घर के लोगों से विराट कुछ भी शेयर नहीं करता है क्योंकि वो उनसे नाराज है, लेकिन जब पत्रलेखा उसके कमरे में उसे कुछ ताने मारने या फिर सई की बुराई करने आती है तो विराट भी अच्छी तरीके से अपनी रट लगा देता है सई की बुराई की, वो भी पत्रलेखा के आगे। जी हाँ दोस्तों, ऐसे कई सारे सीन सीरियल के अंदर दिखाए जा रहे हैं। फिलहाल स्टार के कई ऐसे सीरियल है जो कि लोगों को आड़े हाथ लेने पर मजबूर कर रहे हैं। पहले अनुपमा हुआ था, क्योंकि अनुपमा आखिरकार वनराज के पास कहाँ पानी का गिलास लेकर उसकी चिंता लेकर आखिरकार गई क्यों थी, जब वो सीधे कमरे में जा सकती थी तो वनराज के पास क्यों गई। और यहाँ पर विराट जो है वो सबसे नाराज है, तो आखिरकार पत्रलेखा के सामने उसने इतना बड़ा गुणगान क्यों गाया? ऐसे कई बड़े सवाल जो है ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर लगातार चलते रहते हैं एंड इतने बड़े लेवल पर फिलहाल इन दिनों में चल रहे हैं कि यहाँ पर सीरियल के मेकर्स के बाद डायरेक्ट आप लोगों के मैसेज जा रहे हैं एंड बहुत से लोग बोलते हैं कि सीरियल के मेकर्स जो हैं वो रिप्लाई नहीं करते हैं एंड जवाब नहीं देते हैं अपने फैंस को, ये बहुत बुरी बात है। तो दोस्तों इसमें कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग जो हैं एक साथ मैसेज करते हैं तो उनका रिप्लाई करना तो पॉसिबल हो ही नहीं पाता। बहुत से कमेंट नेगेटिव होते हैं तो उनका रिप्लाई कई बार वो करना नहीं चाहते। लेकिन दोस्तों जो आपका ये जो ट्रेंड चलाने वाला सीन होता है instagram पर, ट्विटर पर, ये डायरेक्टली उन पर इंपैक्ट डालता है एंड उनके पास आसानी से मैसेज पहुंच जाता है। बट आप सोच रहे होंगे इसका फर्क उनके ऊपर पड़ना चाहिए, तो ऐसा नहीं होता, बल्कि वो इस चीज़ से बहुत खुश होते हैं कि सीरियल से लोग इतने ज़्यादा कनेक्ट है कि वो ट्रेंड करवा रहे हैं सीरियल को, और इसे सीरियल की जो पॉपुलैरिटी होती है वो कम होने के बजाय दोगुना बढ़ जाती है। यानी कि दोस्तों एक तरीके से पूरी तरह नेगेटिव पब्लिसिटी कराने का तरीका है जो कि सीरियल पर बहुत अच्छा इफेक्ट लेकर आती है। वेल, आपके जो भी ओपिनियंस है इस चीज़ों के बारे में मुझे बताइएगा जरूर। एंड इस आने वाले एपिसोड के लिए आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि यहाँ पर सम्राट स्टैंड लेने वाला है सई के लिए एंड लगे हाथ मोहित मोहित भी आ ही जाते हैं कुछ शब्द बोलने के लिए, जो कि पुराने इतने बड़े बड़े गुनाह कर कर अब सीधे भोले भाले बन चुके हैं। वेल, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आपकी क्या ओपिनियंस है एंड विराट के इस कानून के रक्षक वाले रोल के लिए भी दो शब्द तो बनते हैं। कोई भी सवाल है तो instagram पर भी शेयर कर सकते हैं मेरे साथ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट आपको पहुंचाता रहता हूं। दोस्तों मैं अगली वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।